जैये माताजी दोस्तो आप देख रहे है धरम प्रत्ती चैनल दोस्तो आज के स्विसे शांक में हम जानेंगे शंतान सप्समी ब्रत 2021 में कब है संतान सप्समी 2021 ब्रत की पूजा विदी तथा एक ऐसे उपायब के बारे में जानेंगे दोस्तो जिसके करने से हमारी मनों कामना पुर्ण होती है तो दोस्तो हर वर्ष भाद्रपद महीने की सुक्ल पक्च की शप्तमी तिथी को संतान सप्समी का ब्रत किया जाता है इस बार दोस्तो 13 सितंबर को संतान सप्समी ब्रत मनाया जाएगा दोस्तो इस दिन माता पिता दोनों या फिर दोनों में से कोई संतान सप्समी का ब्रत एवं पूजा कर सकता है इस दिन भगवान सीव और माता पारवती की बिधी बिधान से पुजा की जाती है यह ब्रद संतान की प्राप्ति और उसकी कुशल्टा और उन्नदी के लिए किया जाता है तो आएए दोस्तों जानते हैं संतान सप्तमी ब्रद करने की बिधी संतान सप्तमी के दिन सुबा जल्दी उठकर असनान करके स्वक्ष कपड़ा पाने और भगवान सीव और मा गवरी के समच पर नाम कर ब्रद का संकल्प ले उसके बाद ओम पंच्वक्त्राय महादेवाय धीमही तन्नो रुद्र परचोद्यात इस मंत्र का कम से कम मान सीक या म पाला लेकर एक सवाट बात जाब करें उसके बाद ब्रद की सुरुवात करें और निराहर रहते हुए शुद्धता के साथ पूजन का परसाथ त्यार कर लें दोस्तों इसके लिए एक उपाय करना है जो कि आपको खीर पूरी वगूर के साथ पूआ या साथ मीठी पूरी तैयारी कर लें या पूजा दोबर तक आपको कर लेना है दोस्तों पूजा के लिए धर्ती पर चौंक बना ले या चौंकी रख ले और उस पर माता पारवती और संकर की मूर्तिय अस्थापित करें अब कलस अस्थापित करें और आग के पत्तों के शाथ नारियल रखें द कर दोस्तो ध्यान से सुने दोस्तो साथ मीठी पूड़ी को केले के पत्ते में बांध कर पूजा में रखे और संतान की रक्षा उन्नत्ती के लिए प्रात्ना करे पूजन करते हुए भगवान सीव को कलावा अरपित करे पूजा करते समय सूती का डोरा या चांदी की संतान समी का चुड़ी हाथ में पहनना चाहिए या ब्रद माता पिla दोनों की संतान की कामना के लिए पूजन के one धूब दीप नेवे द्यारफित कर संतान सत्मी की कथा पड़े और सुने बाद में कथा की पुष्टक का पूजन करे ब्रत खोलने के लिए पूजन में चढ़ाई गई मीड़ी साथ पूड़ी या पूए खाए और अपना ब्रत खोले तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आ जाना संतान सत्मी ब्रत दो हजजार एक इस में कब है उसकी पूजन विधी क्या है उमीद है आज की चोड़ी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी तो चैनल को एक लाइक सेर और सब्सक्राइब करें मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए प्वाँम झाल तक के लिए?